और आगामी लोकसभा चुनाव और विधानसभा उपचुनावों को लेकर तैयारियाँ पूरी कर ली गई हैं। जहाँ एक ओर BJP ने अपने सारे प्रत्याशी घोषित कर दिए हैं तो वहीं कांग्रेस ने अभी केवल दो लोकसभा उम्मीदवार ही मैदान में उतारे हैं। सूत्रों के हवाले से दिल्ली में एक और मीटिंग होने वाली है, जिसमें हिमाचल विधानसभा उपचुनावों को लेकर रणनीति बनाई जाएगी और प्रत्याशियों पर मंथन किया जाएगा। जब से BJP ने कांग्रेस के बागी विधायकों को टिकट दिया है, सारे उम्मीदवार जोर शोर से प्रचार कर रहे हैं, तो वहीं कांग्रेस कार्यकर्ता अभी भी असमंजस में है कि किसके लिए प्रचार किया जाए। मतदान में करीब एक महीना अभी बाकी है, लेकिन कांग्रेस पार्टी ने उपचुनाव के लिए अपने पत्ते अभी तक नहीं खोले हैं। लोकसभा चुनाव के महज दो उम्मीदवारों का ऐलान किया गया है, विनोद सुल्तानपुरी शिमला से और विक्रमादित्य सिंह मंडी से। इसके अलावा माना यह जा रहा है कि बहुत जल्द दिल्ली में कांग्रेस की एक बैठक होगी, जिसके बाद Himachal Pradesh के लोकसभा की दो सीटें हमीरपुर और कांगड़ा और विधानसभा उपचुनावों के लिए छह सीटों पर कांग्रेस अपने उम्मीदवारों के नामों का ऐलान करेगी। लेकिन इस बीच शिमला में भी कांग्रेस पार्टी की बैठकों का सिलसिला जारी है। कल भी कांग्रेस पार्टी की एक महत्वपूर्ण बैठक होने वाली है, जिसमें मुख्यमंत्री सुखविंदर सिंह सुक्खू के साथ साथ प्रदेश अध्यक्षा प्रतिभा सिंह भी बैठक में हिस्सा लेंगी। और माना यह जा रहा है कि आगामी लोकसभा चुनावों को लेकर खास तौर पर मंडी संसदीय क्षेत्र को लेकर रणनीति बनाई जाएगी। हमारे सहयोगी रणबीर और राजेंद्र इसी खबर पर ज्यादा जानकारियों के साथ जुड़ गए हैं। सबसे पहले तो रणबीर, मैं आपसे जानना चाहूंगी कितने बजे ये बैठक हो रही है कल, क्योंकि कहीं ना कहीं लोकसभा उम्मीदवारों का भी अभी ऐलान होना बाकी है दो सीटों पर, और उपचुनावों को लेकर तो कांग्रेस की स्थिति क्लियर ही नहीं है। क्या कुछ जानकारी इस हवाले से रणबीर?
जी हाँ, देखिए कल सुबह साढ़े ग्यारह बजे ये बैठक जो है निर्धारित की गई है, जिसमें मुख्यमंत्री विशेष तौर पर मौजूद रहेंगे।
हम्म
इसमें जो है मंडी संसदीय संसदीय क्षेत्र को लेकर जो चुनावी रणनीति बनाई जाएगी और इस बैठक में जो मंडी क्षेत्र से जो वर्तमान में विधायक हैं, जो संसदीय क्षेत्र के तहत विधानसभा क्षेत्र आते हैं, पूर्व विधायकों को भी बुलाया गया, जो प्रत्याशी पूर्व में चुनाव लड़ चुके हैं उनको भी बुलाया गया है, जिला अध्यक्षों और ब्लॉक अध्यक्षों को भी बुलाया गया है और साथ में जो अग्रणी संगठन है कांग्रेस के उनको भी बुलाया गया है।
हम्म।
तो चुनावी रणनीति इस पर तैयार होगी और जानकारी ये भी है कि परसों भी एक बैठक होगी, वो शिमला संसदीय सीट को लेकर जो है चुनावी रणनीति बनाई जाएगी।
हम्म। हम्म।
लेकिन जहां तक कांग्रेस के टिकट आवंटन का सवाल है, जानकारी ये आ रही है कि शायद सोमवार को दिल्ली में कांग्रेस की कोई बैठक हो सकती है और शायद सीईसी की भी बैठक होने की भी संभावना है, लेकिन अभी तक जो है निर्धारित नहीं हुआ है कि सीईसी की बैठक कब होगी।
हम्म। हम्म।
और उसमें शायद ये तय किया जाएगा कि जो दो सीटें बची हुई हैं हमीरपुर और कांगड़ा, वहां पर कुछ एक नाम जो है सामने पहले आए भी थे, लेकिन सहमति उन पर बन भी गई थी, लेकिन उसके बाद कुछ और विकल्पों पर जो है विचार किया जा रहा है।
हम्म हम्म हम्म।
उसमें जो है मंथन किया जा सकता है और संभवतः जो छह उपचुनाव होने हैं उनमें भी प्रत्याशियों को लेकर मंथन किया जाएगा।
हम्म हम्म।
कांग्रेस जो वर्कर है जरूर उनमें निराशा इस बात को लेकर है कि सामने वाली प्रतिद्वंदी पार्टी को देखें तो जोर शोर से प्रचार चल रहा है, लेकिन कांग्रेस पार्टी की तरफ से अभी तक उपचुनावों के लिए किसी जो है प्रत्याशी का नाम जो है तय नहीं हुआ है।
हम्म। हम्म।
तो यहाँ पर देखना होगा कि इंतजार करना होगा कि शायद कुछ ही दिनों के भीतर या हम ये कह सकते हैं कि अगले अगले हफ्ते में जो है शायद कुछ उम्मीद है कि कांग्रेस की तरफ से कोई घोषणा होगी।
बिल्कुल। बिल्कुल रणबीर, और यही इंतजार कांग्रेस का कार्यकर्ता भी कर रहा है कि आखिर प्रचार किया जाए तो किसके लिए। राजेंद्र, जहां एक तरफ कांग्रेस ने अभी तक अपने सारे पत्ते नहीं खोले हैं, वहीं भाजपा ने अपने प्रचार अभियान को खूब धार दे रखी है। लाहौल स्पीति से लेकर पांगी भरमौर के एरिया में भी कंगना रनौत जा रही हैं, प्रचार कर रही हैं। अगर लोअर हिमाचल की भी बात करें तो वहां पर भी जो तमाम प्रत्याशी हैं उपचुनावों को लेकर वो डटे हुए हैं। कहीं ना कहीं अगर प्रचार के लिहाज से देखा जाए तो भाजपा बहुत कदम आगे है कांग्रेस के। क्या इस चीज का फायदा भाजपा को पूरी तरह से मिल पाएगा या फिर वही होगा जो विधानसभा चुनाव में हुआ था कि प्रचार प्रसार में एकजुटता में कहीं ना कहीं भाजपा आगे दिख रही थी, लेकिन उसके बावजूद कांग्रेस ने कहीं ना कहीं मैच कर लिया था अपना स्टेटस भाजपा के साथ?
बिल्कुल जैस्मिन, फ़ायदा ज़रूर मिल सकता है क्योंकि जिस प्रकार से उपचुनावों की अगर हम बात करें तो प्रत्याशी कांग्रेस छोड़कर तमाम विधायक है रेजिग्नेशन कांग्रेस छोड़कर आए थे, भाजपा में शामिल हुए थे और भाजपा की तरफ से टिकट इनको दिया गया था।
हम्म।
तो जो कार्यकर्ताओं में बिखराव की स्थिति थी उसको उनको एकजुट करने के लिए समय भाजपा को मिला है। इसके अलावा एक जनता के बीच में एक आम राय बनाने की भी भाजपा की तरफ से कोशिश की गई है क्योंकि कांग्रेस के प्रत्याशी उपचुनावों को लेकर मैदान में नहीं है, तो जो कार्यकर्ताओं को एकजुट करने के लिए और जनता के बीच में आम सहमति बनाने के लिए हम स्वीकार्यता कह सकते हैं कि जनता जल्दी से जल्दी एक्सेप्ट इनको करे भाजपा प्रत्याशी के रूप में, तो वो जो महत्वपूर्ण समय होता है एक बैकग्राउंडर तैयार करने के लिए, उसका लाभ भाजपा को ज़रूर यहाँ पर मिला हुआ है उपचुनावों की दृष्टि से अगर देखें।
हम्म। हम्म।
और लोकसभा चुनावों में भी क्योंकि कंगना रनौत नई प्रत्याशी आई हैं, भाजपा हाल ही में ज्वाइन किया, तो उनको लेकर भी अब जो एक स्थिति है उसको सामान्य करने में भाजपा को ज़रूर समय मिला है और ख़ासकर उनको इंट्रोड्यूस करने में कार्यकर्ताओं, क्योंकि हर विधानसभा क्षेत्र को कवर करने का उनका टारगेट है और हर विधानसभा क्षेत्र में कार्यकर्ताओं से खासकर, क्योंकि ये पहली मुलाकात उनकी हो रही है सभी विधानसभा क्षेत्रों में, तो कार्यकर्ता स्तर तक पहुंचने के लिए जो समय चाहिए था भाजपा को वो समय मिला है जल्दी कैंडिडेट घोषित करने में, उपचुनावों में भी और जो लोकसभा के चुनाव, जो खासकर कंगना रनौत की बात करें तो उनके भी, क्योंकि इसके अलावा जो तीन कैंडिडेट हैं अनुराग ठाकुर, सुरेश कश्यप और जो कांगड़ा से प्रत्याशी हैं वो तीनों जो है राजीव भारद्वाज तीनों पुराने हैं, संगठन के लोग हैं, तो इनकी पहले से इंट्रोडक्शन है, पहले से परिचय है।
हम्म। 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 हम्म।
एक बार फिर इन तीनों को समय मिलता है अपनी पूरी कंस्टिट्यूंसी को एक बार जो व्यक्तिगत तौर पर प्रत्याशी जाकर अब संबोधित करते हैं, लोगों से मुलाकात करते हैं, उसका लाभ ज़रूर चुनावों में मिलता है।
हम्म। हम्म।
इसके अलावा जो नए प्रत्याशी होते हैं उनके लिए ये समय काफ़ी महत्वपूर्ण हम समझ सकते हैं, खासकर उपचुनावों की दृष्टि से और कंगना रनौत की दृष्टि से।
हम्म।
तो इसका लाभ उम्मीद लगाई जा रही है भाजपा की तरफ से अगर हम देखें तो ज़रूर लोकसभा चुनावों में, क्योंकि ये वो समय जैस्मीन है जब आपको दूसरी तरफ कोई अपोनेंट नहीं है, किसी के खिलाफ बोलने के लिए बहुत कुछ नहीं है, आपको अपनी बात जनता तक पहुंचानी है और अपनी इंटरेक्शन आप क्या सोच रहे हैं।
हम्म हम्म। बिल्कुल बिल्कुल राजेंद्र, तो कहीं ना कहीं एक नैरेटिव सेट करने में और एक एक लोगों के दिमाग में एक पर्सपेक्टिव डालने के लिए ये चीज कहीं ना कहीं भाजपा को फायदा दे सकती है। रणबीर, वहीं कांग्रेस का क्या इस चीज को नुकसान हो सकता है? क्योंकि एक तो जो प्रत्याशी उतारे हैं वो कांग्रेस के ही नेता हैं, विधानसभा चुनाव में मतलब उन्होंने जीत अच्छी खासी दर्ज की थी, उसके बाद फिर वो विधायक बने थे और अब भाजपा ने उन्हीं पर दांव खेला है। तो कहीं ना कहीं जिस तरह से बातें निकल कर आ रही है कि सरकार अस्थिर है, विधानसभा उपचुनावों के बाद ये सरकार भी गिर जाएगी, इस तरह की जो बातें कही जा रही है, कहीं ना कहीं कांग्रेस के लिए गले की फांस बनी हुई है। कांग्रेस को कोई आ, कोई इस तरह का काउंटर नहीं मिल रहा उन तमाम प्रत्याशियों के बनस्पत।
भाजपा के पास अभी मौका है, जो तमाम बातें नेता प्रतिपक्ष कह रहे हैं जगह जगह पर, और उसके साथ में अगर हम देखें कि कांग्रेस ये तय नहीं कर पा रही है कि उनका चेहरा कौन होगा।
हम्म। हाँ।
हालाँकि अभी जो संख्या बल के हिसाब से अगर हम देखें, जो विधानसभा का जो अंक गणित है वो भले ही कांग्रेस के पक्ष में है, लेकिन एक मनोवैज्ञानिक जो तरीके से जो बढ़त ली जाती है वो बढ़त भाजपा ने बनाई हुई है।
हम्म।
और यहाँ पर कांग्रेस का जो वर्कर है उसको भी जो है यहाँ पर परेशानी ये उठानी पड़ रही है कि उसका जो है नेता कौन होगा, किसके लिए प्रचार करना होगा।
हम्म। हम्म।
जिस तरह से भाजपा ने बहुत पहले एक सोची समझी रणनीति के तहत जो है अपने प्रत्याशियों को उतारा है, आम सहमति बनाई जा रही है और जनता के बीच में भी एक मैसेज दिया जा रहा है, तो कांग्रेस के सामने जो है वो समय जो है कांग्रेस को नहीं आ, मिल पाएगा, प्रचार में जाना पड़ेगा, क्योंकि अगर किसी कैंडिडेट के खिलाफ पार्टी के भीतर ही कोई रिजेंटमेंट होती है या कोई उसके खिलाफ कोई हो जाता है तो वो सामंजस्य बिठाने में जो है समय काफी लग जाता है।
हम्म। हम्म।
अगर आप चुनाव प्रचार के लिहाज से भी देखें, अगर ये जो विधानसभा क्षेत्र भी है ये अपने आप में बहुत बड़े क्षेत्रफल के लिहाज से जो है इनको जो है कवर करना आसान नहीं है, गांव-गांव तक पहुंचना जो है आसान नहीं है।
हम्म। हम्म।
तो यहाँ पर कांग्रेस को जो है अपनी रणनीति में बदलाव करने की जरूरत है। अगर यहाँ पर उन्हें जो है मुकाबला भाजपा से करना है। और तमाम सारे जो है सर्वे भी भले ही पार्टी की तरफ से किए जा रहे हैं, लेकिन यहाँ पर मनोवैज्ञानिक तरीके से एक बढ़त जो है भाजपा ने बनाई हुई है, जिस तरह से जयराम ठाकुर लगातार ये कह रहे हैं।
हम्म।
और कांग्रेस को अगर आप देखें तो पिछले कल भी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, तो वहां पर माफ कीजिएगा एक दिन पहले परसों शायद एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, तो कांग्रेस के जो नेता हैं वो प्रचार में नहीं जा रहे हैं, वो केवल प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, बैठकें कर रहे हैं।
हम्म हम्म। हाँ हाँ। हम्म।
जो प्रत्याशी घोषित भी हुए हैं दो लोकसभा के, उनका भी अभी तक जो है कार्यक्रम नहीं बना है कि वो कब से अपना चुनाव प्रचार जो है शुरू करेंगे।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो यहाँ पर एक एक चीज और इसमें थोड़ी सी ये हो सकता है कि कांग्रेस के पक्ष में जा सकती है कि आप अति प्रचार भी आपके लिए जो है वो ठीक नहीं हो, होता, क्योंकि आप बार-बार एक ही बात को लेकर जो है जनता के बीच जाएंगे, तो ये भी एक पहलू इसका है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जासमीन।
हम्म, ठीक है, बिल्कुल बिल्कुल रणबीर, और जिस तरह से आपने कहा कि मनोवैज्ञानिक बढ़त जो भाजपा ने बनाई है और वो कांग्रेस के लिए कहीं ना कहीं एक चुनौती साबित हो सकती है। हालांकि कल होने वाली बैठक कितनी महत्वपूर्ण रहेगी, आपसे जुड़ेंगे, जानेंगे। फिलहाल के राजेंद्र और रणबीर, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया।